नमस्कार, आप देख रहे हैं capital tv और मैं हूं आपके साथ पारुल त्रिपाठी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को नोबेल पुरस्कार विजेता Mohammad Yunus के बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के प्रमुख के रूप में शपथ लेने पर बधाई दी है। पीएम मोदी ने बांग्लादेश में जल्द से जल्द सामान्य स्थिति बहाल होने की उम्मीद भी जताई है। पीएम मोदी ने हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार पर भी आवाज उठाई है। इसी के साथ अब तो नए पीएम Mohammad Yunus ने भी कबूल लिया है कि बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार हुआ है, लेकिन अभी तक बांग्लादेश की इस कवायद के बीच राहुल गांधी ने बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार में कुछ नहीं कहा है, एकदम चुप्पी साधे बैठे हैं। हिंदुओं को हिंसक कहने वाले राहुल गांधी अब इस मुद्दे पर एकदम गायब हो गए हैं। कहां है प्रियंका गांधी वाड्रा, अब कहां है सोनिया गांधी और कहां है पूरा का पूरा इंडी अलायंस? कोई भी हिंदुओं पर हो रहे हिंसा के लिए आवाज नहीं उठा रहा है, जबकि अब तो नए पीएम Mohammad Yunus ने भी कबूल लिया है कि बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार हुआ है। चलिए आपको विस्तार से आज सब कुछ बताएंगे हमारे खास शो बियॉन्ड बॉर्डर में। शुरू करते हैं। राहुल गांधी पर अनुराग ठाकुर का फूटा गुस्सा, बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार पर क्यों चुप विपक्ष? हिंदुओं को हिंसक कहने वाले राहुल गांधी ने साधी चुप्पी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को नोबेल पुरस्कार विजेता Mohammad Yunus के बांग्लादेश के अंतरिम सरकार के प्रमुख के रूप में शपथ लेने पर बधाई दी है। पीएम मोदी ने बांग्लादेश में जल्द से जल्द सामान्य स्थिति बहाल होने की उम्मीद जताई है। उन्होंने कहा कि भारत हमारे दोनों देशों की जनता की साझा आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए बांग्लादेश के साथ काम करने के लिए प्रतिबद्ध है। पीएम मोदी ने कहा कि हम बांग्लादेश में जल्द ही सामान्य स्थिति बहाल होने, हिंदुओं और अन्य सभी अल्पसंख्यक समुदायों की सुरक्षा सुनिश्चित किए जाने की उम्मीद करते हैं। इसी के साथ आपको यह भी बता दें, Lok Sabha में राहुल गांधी पर अनुराग ठाकुर का निशाना। भाजपा सांसदों ने शुक्रवार को विपक्षी दलों की आलोचना करते हुए कहा कि बांग्लादेश में हिंदुओं और अन्य अल्पसंख्यक समुदायों की स्थिति पर उनकी चुप्पी दुर्भाग्यपूर्ण है। दरअसल बांग्लादेश में सोमवार को प्रधानमंत्री Sheikh Hasina के इस्तीफा देने और भारत आ जाने के बाद से कई हिंदू मंदिरों, घरों और व्यवसायों में तोड़फोड़ की गई है। इसको लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के मुखिया Mohammad Yunus से वहां रहने वाले हिंदुओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने को कहा है। इसी बीच Lok Sabha के शून्यकाल के दौरान भाजपा सांसद अनुराग ठाकुर ने विपक्ष के नेता और Congress सांसद राहुल गांधी पर यह आरोप लगाकर हमला करने की कोशिश की कि उन्होंने बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के बारे में कुछ नहीं कहा है। उन्होंने कहा, जब बांग्लादेश की अंतरिम सरकार ने कार्यभार संभाला तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें बधाई दी, लेकिन साथ ही उन्होंने उन्हें अल्पसंख्यकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए कहा। ठाकुर ने कहा कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि विपक्ष के नेता ने अंतरिम सरकार को बधाई दी, लेकिन हिंदुओं और अल्पसंख्यकों की सुरक्षा पर कोई जिक्र नहीं किया। क्या मजबूरी थी? आपने Gaza के बारे में बात की, लेकिन बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों के बारे में नहीं की। बांग्लादेश में तख्ता पलट के बाद अंतरिम सरकार का गठन। बांग्लादेश में जारी हिंसक प्रदर्शन, अराजकता और उपद्रव के बीच नोबेल पुरस्कार विजेता Mohammad Yunus ने गुरुवार को अंतरिम सरकार के प्रमुख के रूप में शपथ ली। चौवन साल के यूनुस को राष्ट्रपति मोहम्मद शहाबुद्दीन ने राष्ट्रपति भवन में आयोजित एक समारोह में पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। यूनुस ने Sheikh Hasina की देश से विदाई को दूसरी आजादी बताया। उन्होंने कहा कि उनकी अंतरिम सरकार नागरिकों की सुरक्षा सुनिश्चित करेगी। यूनुस अंतरिम सरकार में मुख्य सलाहकार होंगे, जिन्हें दक्षिण एशियाई देश में नए सिरे से चुनाव कराने का काम सौंपा गया है। प्रदर्शनकारी छात्रों ने इस भूमिका के लिए यूनुस की सिफारिश की थी। वो गुरुवार को पेरिस से ढाका लौटे, जहां उनका इलाज चल रहा था। अर्थशास्त्री से राजनेता बने यूनुस को मंगलवार को अंतरिम सरकार का प्रमुख नियुक्त किया गया था। मालूम हो कि यूनुस को माइक्रो लैंडिंग पर उनके अग्रिम कार्य के लिए साल 2006 में नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। बांग्लादेश में हिंदुओं पर हुए हमले को पीएम यूनुस ने स्वीकारा। बांग्लादेश में जारी हिंसा और राजनीतिक उथल-पुथल के बीच काम चलाऊ सरकार के प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने वाले नोबेल पुरस्कार विजेता Mohammad Yunus ने पहले ही बयान में साफगोई दिखा दी है। यूनुस ने कबूल किया कि बांग्लादेश में हिंसा के दौर के बीच हिंदुओं, सिखों, बौद्धों और ईसाइयों समेत दूसरे अल्पसंख्यकों को चुन चुनकर जानबूझकर निशाना बनाया गया है। बहरहाल बांग्लादेश में अंतरिम सरकार के नए प्रमुख Mohammad Yunus ने राजनीतिक संकट से जूझ रहे देश में अल्पसंख्यकों पर हमले के मुद्दे पर खुद को अलग कर लिया है। जब Mohammad Yunus से राजनीतिक उथल-पुथल के बीच दंगों से जूझ रहे बांग्लादेश में हिंदुओं, बौद्ध और ईसाइयों सहित अल्पसंख्यकों पर हमले के मुद्दे पर पूछा गया तो यूनुस ने हमलों से खुद को अलग कर लिया और कहा कि ये एक साजिश है। उन्होंने कहा, नई सरकार साजिश को खत्म करेगी और सभी की सुरक्षा सुनिश्चित करेगी। इससे पहले भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बांग्लादेश में अंतरिम सरकार के प्रमुख के रूप में शपथ लेने पर Mohammad Yunus को शुभकामनाएं दी थी। पीएम मोदी ने उम्मीद जताई थी कि जल्द ही असामान्य हालत बहाल होंगे और उस देश में हिंदुओं और अन्य अल्पसंख्यक समुदायों की सुरक्षा सुनिश्चित होगी।
पानी पिलाने वाला बना Sheikh Hasina के तख्ता पलट की वजह। Sheikh Hasina Bangladesh छोड़कर क्यों भागी, इसके पीछे कई वजह है, लेकिन एक वजह ऐसी है जिसने छात्रों का गुस्सा भड़का दिया। वो तय करके बैठ गए कि जब तक Sheikh Hasina सरकार को सत्ता से उखाड़ कर फेंक नहीं देंगे तब तक नहीं मानेंगे। ये घटना थी एक पानी पिलाने वाले की मौत पर। आंदोलन कर रहे छात्रों को ये शख्स पानी की बोतल बांटता था, ट्रैफिक कंट्रोल करता था ताकि आंदोलन में कोई दिक्कत ना आए। लेकिन पुलिस की एक चूक ने सारा खेल पलट दिया। हालात यहां तक आ गए कि Sheikh Hasina को प्रधानमंत्री पद छोड़कर देश से भागना पड़ा। आज उस शख्स की जुबान से निकले आखिरी शब्द हर बांग्लादेशी की जुबान पर है। स्टूडेंट्स को पानी पिलाने वाला ये शख्स कोई नहीं बल्कि बांग्लादेश यूनिवर्सिटी ऑफ प्रोफेशनल्स का छात्र मीर महफूजुर रहमान मुग्धो था। मुग्धो हिंसक झड़पों के बीच प्रदर्शनकारियों को भोजन, पानी और बिस्कुट बांट रहा था जब 18 जुलाई को उसकी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। सोशल मीडिया पर उसके वीडियो खूब वायरल हुए। इसमें मुग्धोज हिंसा के बीच भागते हुए देखा गया। ये देखकर छात्रों का गुस्सा और भड़क उठा। उसी दिन पूरे देश में मुग्धोत को श्रद्धांजलि दी गई। छात्रों ने उन्हें सल्यूट किया। पानी लगबे पानी, यानी कि पानी ले लो पानी, मुग्धो के अंतिम शब्द थे। आज ये शब्द बांग्लादेश के हर नागरिक की जुबान पर है। हर कोई उन्हें इन्हीं शब्दों से याद कर रहा है। स्टूडेंट्स उन्हें नेशनल हीरो की उपाधि दे रहे हैं, उनकी तारीफ के कसीदे गढ़े जा रहे हैं। तेजगांव कॉलेज में मार्केटिंग की पढ़ाई कर रहे राकिब ने कहा है कि हमारे भाई को प्रदर्शनकारियों को पानी पिलाते समय गोली मार दी गई थी। हम उनके सम्मानत में लोगों को पानी पिला रहे हैं, वो हमारे लिए नेशनल हीरो हैं। ढाका यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स आरिफ कहते हैं, मुग्धो ने जो शुरू किया हम उसे जारी रखना चाहते हैं। उन्होंने हमें एक जिम्मेदारी सौंपी है, हम उसे भूलना नहीं चाहते। मतलब दुनिया भर में बांग्लादेश को लेकर हंगामा मचा हुआ है। पूरे देश में बांग्लादेश में हिंदुओं की हालात पर गुस्सा है, लेकिन Congress और राहुल गांधी की जुबान पर ताला लगा हुआ है। ये वही राहुल गांधी हैं जिन्होंने हिंदुओं को हिंसक कहा था।
शिव जी कहते हैं डरो मत, डराओ मत, अभय मुद्रा दिखाते हैं, अहिंसा की बात करते हैं, त्रिशूल को जमीन में गाड़ देते हैं। और जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटा हिंसा, हिंसा, हिंसा।
राहुल गांधी ने अपने भाषण की शुरुआत में सदन में भगवान शिव का चित्र दिखाया। उन्होंने कहा कि हम सब भगवान शिव की शरण में थे, इसी से हमें ऐसे लोगों से लड़ने में मदद मिलेगी। राहुल ने कहा कि शिवजी ने जहर पी लिया था और वो नीलकंठ हो गए थे, वहीं से हमने सीखा और कई जहर पिए। राहुल दरअसल अपने ऊपर हुए राजनीतिक हमलों का जिक्र कर रहे थे। उन्होंने अपनी संसद सदस्यता छीने जाने पर जिक्र किया था। इस दौरान राहुल ने बीजेपी और आरएसएस पर जमकर निशाना साधा था। उन्होंने कहा कि इस्लाम में यह बताया गया है कि पैगंबर कहते हैं कि ईश्वर हमारे साथ है, इसीलिए डरना नहीं है। उन्होंने कहा कि सिख पंथ के गुरु नानक जी का भी यही संदेश है।
राहुल ने भगवान शिव का चित्र दिखाकर कहा कि शिव जी कहते हैं कि डरो और डराओ मत। उन्होंने कहा कि शिव जी ये संदेश देते हैं, लेकिन जो अपने आप को हिंदू कहते हैं कि वो 24 घंटे हिंसा की बात करते हैं। आप यानी कि बीजेपी हिंदू नहीं है। राहुल के इसी बयान पर सत्ता पक्ष ने जमकर हंगामा कर दिया था। पीएम नरेंद्र मोदी ने सदन में खड़े होकर कहा कि पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना अपमानजनक है। वहीं बीजेपी ने कहा कि ये पूरे हिंदू समाज को हिंसा करने वाला बताना हुआ। इस पर फिर से राहुल गांधी विफर पड़े थे, लेकिन आज राहुल गांधी एकदम शांत हैं। बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहे अत्याचारों से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है। इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन पर जरूर बताइएगा। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए capital tv.